हाई गाईज वेलकम तो मैं चैनल इजी नेटिंग क्लासेज तो देखे फ्रेंट्स आज मैं लेकर आई हूं आपके लिए एक ये बच्चे की पैंट पैंट कह लेजिए आप इसे कैलिस वाली पैंट कह लेजिए बिब वाली पैंट भी कह सकते हैं आप इसे और बेसिकली रॉ है कि ये कि स्थरे से बनानी थैंया और साहिज जिसका करीवन मैंने बनाया ये पंचे के लिए यहां पर देखिए कोई भी पैटन नहीं डाला है विप पार्ट पर और आगे से मैंने इसमें यह रैबिट का पैटन डाला है यहां पर एक पैंट शेयर करने जारी हूं मैं आपके साथ बच्चों के लिए साइज तो जैसे कि मैंने आपको बता दिया है तो साइज इसका दो से तीन साल के सम्थिंग रहे का अराम से वह मैं आगे आपको स्टेप बरी स्टेप बता दोंगी कि किस साइज का मैं बना रही हूं अब देखिए यहां पर मैंने यह बॉडर बना के रखा हुआ है पहले से यह वाला बॉडर मैंने मेरे चैनल पर इसका सेपरेड वीडियो बनाया हुआ है टू इंटू टू का बॉडर बोलते हैं इसे इसमें दो उल्टे और दो सीधे फंदे बुने जाते हैं अगर मैं आपको इसको पूरा बना के बताती तो यहां पर यह वीडियो बहुत बड़ हो जाता तो यहां पर वीडियो को थोड़ा चॉर्ट करने के लिए मैं नहीं आप बॉडर पहले से बना लिया बिस के आगे मुझे क्या करना है वह मैं आपको अप समझा दू है तो देखे यहां पर आपको बता देती हूं देखे एक पैर मैंने आपर बनाके रखा हुआ है यह देखें गरी ड्रेण जो बच्चे के पेंट के हैं सेम बनेँगे यह देखें यहाँ पर यह मैंने बॉर्डर उट बना के और यह देखें एक पैर मैंने बना एक रखा हुआ है पूरा इसके लेंड तक ठीक हैas तो अब मैं आपके साथ यहां दूसरा पैर शेयर करने जाए यह वाला मैंने पार्ट सेम पार्ड बनाना यहां पर वो किस तरह से बनाया हुआ है वो मैं आपको बता रही है अब देखिए यहां पर दौनों पर सेम ही बनेंगे ध्यान रखिएगा तो आप यह बॉर्डर मैंने किस तरह से बनाया है हलाकि मेरे चैनल पर है आप देख सकते हैं जाके अगर आपको नहीं आता है तो हो छाओ फां यहां तो मैंने डाले है 46 सिच चैस मैंने डाले है जो फंदा हमें जैसा देखता है वैसा यहां बुएते हैं अब मैं आपको थोड़ा सा इसका आईडिया दे देती हूं कि मैंने यह बनाया किस तरह से देखी मैंने यहाँ पर यह फंदे डाले हुए हैं यह देख लिए हैं आप देख लीजिए इसको थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूं जो बिगनर्स हैं जो पहली बार मेरे चैनल पर आये हैं यहाँ पर मैंने उल्टे से स्टार्ट कराया देखिए एक फंदा स्किप करेंगे अब दूसरा फंदा इस तरह से उल्टा बिनेंगे दागा पीछे जाएगा हमारा फिर दो फंदे हम सीधे बनेंगे देखिए इस तरह दो फंदे इस तरह से उल्टे ठीक है दागा पीछे दो फंदे सीधे दागा आगे दो फंदे उल्टे यहाँ तो मैं आपको सेंपल के तौर पर बता रही हूं और आप यहाँ पर 46 फंदे डालिएगा अगर आपको बनाना है जिस तरह से मैंने बनाया है अब यह देखिए यहाँ पर जो फंदा हमें जैसा दिक रहा है हमें वैसा ही बनना है ठीक है थोड़ा सा क्लियर कर लेती है एक नट पाएस को करेंगे दूसरा फंद सीधा अन्यजा हैसीधा बनेंगे तो हमारे दो फंदे सीधे हो गए दागा आगे जाएगा दो फंदे यह उल्टे है इह द दागा आगे आएगा, दो फंदे, उल्टे बुनेंगे, दागा पीछे जाएगा, दो फंदे, सीधे बुनेंगे, दागा आगे, दो फंदे, उल्टे, दागा पीछे, दो फंदे, सीधे, बस, यही करना है हमें इस पूरे बॉर्डर में, बाकी हमें अपने लेंथ के अकॉर् यह देख सकते हैं आप यहाँ पे से इसी तरह से बनाना है इसको 46 फंदे इसको तम एक तरफ रख देती हूं 46 फंदे डालके अब कि मैंने याँ पे 20 सलाइवा बनाई हूई है ठीक है 20 रोज बनाई हूई है और इंची टैपस में मेजर करके आपको बता देती हूं कि मैंने य यह देख्या पे इंची टिप से देखें, то मैंने यह देखर भाई इंच बनाया है यह देखर dh vai inch तो इसके बाद हमें क्या करना है, यहां पर हमें फंदे बढ़ानी है तीक है मैंने यह निडिल 10 नम्मर यूसे कि ए दस नम्मर की सलाइया ही यूसे कर रही हूं ठीक है, और वूल यूज़ कर रही हूं मैं, निट प्लस शॉफ्ट वूल है, बहुत बेबी वूल है, बच्चों की वूल है निट प्लस है, तो ये मैं यूज़ कर रही हूं, शायद उस वाले यह गंगा में आती है, मुझे याद नहीं है कुछ असा, तो और गरे कलर में इस तरह से बनाना अब इसके आगे में नौ नंबर की सलाइयां यूज करूँगी ठीक है साधा साधा सीधा सीधा देखी इस तरह से बनाऊंगी आपको दिखाने के लिए सैंपल के तौर पर सीधा बनेगा यहां से तो नौ नंबर की सलाइयां में यूज करूँगी यह देख लेजिए मैंने आपे 9 नमबर की सलाइयां यूज की हैं आगे चलके तो यह देखिए अब यहाँ पर मुझे फंदे बढ़ाने हैं ठीक है कितने बढ़ाने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ अब देखिए यहाँ पर मैं 10 फंदे सुरी 10 नहीं मैं यहाँ पर 46 फंदे हैं तो पहले मैं इस रो में 52 फंदे कर लोगी ठीक है 52 फंदे कर लोगी स्टार्टिंग में अब देखिए किस तरह से इसको आप सीधा सीधा बनना है यहां मैं फंदे बढ़ाउंगी, यह देखिए, मुझे 6 पंदे बढाने, 1 बढा लिया, मैं कोई counting नहीं रखती हूँ कि मुझे कितना कितने फंदों के बाद बढ़ाना है अब मैं यहाँ पर दूसरा बढ़ा लूँगी दो एक और बढ़ाऊंगी तीन यह देगे चार मैं कोई counting नहीं रखती हूँ कि कितने फंदों के बाद बढ़ाती हूँ ठीक है क्योंकि उससे कोई फर्ट नहीं पड़ता है एक और बढ़ाऊंगी पांच लास्ट में एक और बढ़ाऊंगी यह देगे छे ठीक है रॉंग साइड से पूरी रो उल्टी निकाल हूँ ठीक है वो भी देख लेजी किस तरह से पहला फंद स्किप करूँगी देखे इस तरह से उल्टी सीधी रो किस तरह से बनाई जाती है उल्टा सीधा किस तरह से बुनते हैं यह तो सभी को आता है लेकिन अगर आप मेरे बिगनर्स हैं जो इस समय वीडियो देख रहे हैं मेरा तो आप मेरे चैनल पर मेरे पुराने वीडियो जाके देखिए उसमें मैंने इसमें इस तरह से बुनना बताया हुआ है तो यह देखे इस तरह से मैं पूरी रो उल्टी निकाल हूँए अब ही देखें मैंने पूरी रो उल्टी निकाल ली अब देखें मेरे पास कितने फंदे बता देती हूँ दो, चार, छे, आट, दस, बारा, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52 फंदे अब मैं क्या करूँगी, एक सलाइप में सीधी तरफ से मैंने बढ़ाया, फिर मैंने एक रो उल्टी निकाल ली एक, इसके बाद फिर मैं ये रो सीधी निकाल लूँगी, ठीक है, उसके बाद फिर एक उल्टी निकाल लूँगी फिर next जो cd row इस समय में रपास cd row पया हूँ है ठीक है तो इस रोपे मैं नहीं बढ़ाऊंगी ठीक है देखे सीधी सलाई मैंने फिर से कंप्लीट कर दी बिना बढ़ाये हूँ ठीक है उल्टी सलाई पर नहीं बढ़ाया यह दो रो हो गई अब थर्ड रो पूरी उल्टी जाएगी यह वाली मेरी एक पन्दा स्किप करके पूरी रो मैं उल्टी बनाऊंगी यह थर्ड रो है देखे बिलकुल लास्ट में आ गई हूँ थर्ड रो है मेरी अब देखी, अब यहाँ पे यह 4th row है मेरी, 4th row भी मैं सीधी निकालूँगी और 5th row मैं उल्टी निकालूँगी, इस पर भी नहीं मैं बढ़ाओंगी, ठीक है? मतलब मेरे खहने का उलब यह है कि 6th रोपे मैं बढ़ाओंगी यह 4th है इसको भी पूरी इस तरह से निकाल लेती हूं उसके बाद में उल्टी रोपी उल्टी निकाल लेती हूं पूरी यह देखिए अब मैं यहाँ पर 5 भी सलाई निकाल ले हूं 5th रोप रोंग साइड से और मैं 6th रोपे फ्रेंड साइड से यहाँ पर यह देखिए आ गई हूं ठीक है यह देखिए अब मैं 6 सलाई पर हूं फ्रेंट साइड से आ गई हूं यहाँ पर हमने एक बार में बढ़ा दीए थे 6 फंदे ठीक है इसके बाद आप हमें क्या करना है हर छटिमी सलाई पर जिस तरह से मैं आपको बताए हर 16 सलाई पर एक फंदा इधर से और एक फंदा इधर से हमें बढ़ाना है ठीक आप देखिए किस तरह से पहला हमने skip किया दूसरे फंदे पर हमने इस तरह से देखिए बढ़ाया फिर से skip पीछे वाले लूप में से लेंगे इस तरह से ऐसे भी आप बढ़ा सकते हैं या फिर आप इसको मैं बता देती हूं बढ़ाने की कई अपने तरीके होते हैं इस फंदे को यहां से उठार लेंगे इस वाले को यह देखे इधर लेखे इस तरह से एक और यह दो ठीक है एक पंदा बढ़ गया पूरी रो लाश्ट के फंदे तक सीधी बुनेंगे देखे बुनते बुनते में आ गई हूं बिलकुल लास्ट में अब हमें एक फंदा लास्ट के पहले फंदे से इस फंदे पर बढ़ाएंगे ठीक है या तो आप इस फंदे को यह जो नीचे वाला पॉइंट है मैं थोड़ा सा इसको किलियर कर लेती हूं बिलर अब देखे या तो आप यह जो फंदा है इसको उठा लीजिए इस तरह से इस पर रख लीजिए और इस तरह से इसको बुल लीजिए ठीक है और इसको भी बुल लीजिए तो यह हमारा यह इस तरह से हमें एक फंदा इस साइड और एक फंदा इस साइड बढ़ाना है ठीक ह अब क्या करना है हमें बैक साइड से पूरी रो हमें उल्टी बनानी है और गाइस दूसरी चीज मैंने यहाँ पर यह नौ नमबर की पॉइंटेट सलाई है यूज कर रही है इस समय क्योंकि मेरे पास यह एक ही सेट है नाइन नमबर की सलाईयों का जो इसमें लगा हुआ यह भी नाइन नमबर की है बट यह गला बनाने वाली है अभी फंदे थोड़े कम है और इसमें अभी मुझे थोड़ा सा एक इंच के करीबर और बनाना है इसकी लेंथ मैं आपको बता इन इंच रखोंगी थोड़ी मैं लंबी रखोंगी नॉर्मल से ज्यादा क्योंकि मैंने आप अगर मेरे वीडियो रेगुलर देखते हैं तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि मैं कम से कम कोई ट्रेस अगर बनाती हूं मेहनत करती हूं तो उस पर कम से कम दो या तीन साल बच्छों को ट्वूसीजन तो पहनाती हूं तो इस साल में हमको इस तरह से फूल्ड़ करके फिना दूगी नेक्स डिय यह खोलके फिना दूगी तो यहां से ङले देखी कर भी से पहली स्लाई प्रहली आन बना cents चान्ट करेंगी तो इसको पूरा हो वने बन रो हो जाएगी इसको सीधा बनेंगे two इसको उल्टा बनेंगे फिर से इसे उल्टा five जब यहाँ six पे आएंगे फिर से हम एक पंदा यहाँ बढ़ाएंगे एक पंदा यहाँ बढ़ाएंगे इस तरह से करते हुए आप अपने बच्चे की लेग से नापकी, आप कितने बड़े बच्चे का बना रहे हैं, यहां 46 बंदे मैंने डाले हैं, बॉर्डर पर, इसका यह देखी, करीबन यह जो चोड़ाई है बच्चे की, अगर आप इसको इस तरह से स्टेच करें, तो आराम चाहें, अपने हिसाब से, मैं यहां कितनी लेंद रखनी हूँ प्रॉपर, वो मैं आपको इसको कम्प्लीट करने के बाद बता दूँए, ठीक है, तो चलिए, फिर मैं इसको कम्प्लीट कर लेती हूँ, इसकी लेंद के अगोड़ी, हर छेटमी सलाई पे, फिर से बोल दी ह हर छेटमी सलाई पे हमैं एक फंदा यहां से और एक फंदा यहां से बढ़ाना है, ठीक है, तो चलिए, फिर मैं इसको कम्प्लीट कर लेते हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ यहां पर मैंने इसकी length complete कर लिये length जितनी मुझे रखनी है ठीक है जितनी length मुझे इसकी रखनी है leg के crochet area से नीचे की तो वो मैंने यहां पर complete कर लिये अब मैं यहां पर आपको इसको measure करके बता देती हूं अगर सलाईयों की बात करते हैं कि मैंने इसमें कितनी सलाईया निकाली है जैसे counting करके मैं आपको थोड़ा सा मतलब बता देती हूं इस तरह से मैंने यहां पर count किया है जैसे 1,2,3,4,5,6 इस तरह से मैंने यहां पर लिये 98 सलाईया border के बाद ठीक है border मैंने आपको बता दिया था मैंने कितना बनाया है border मैंने यहां पर थोड़ा सा बड़ा ही बनाया है 1,5 इंच का border है येस, ये देखिए, धाई इंच का मैंने बॉर्डर बनाया, उसके बाद मैंने इंची टेप से मेजर करके बता देती हूं, उसको मैं ज्यादा खीचूंगी नहीं, नॉर्मल इस तरह से रखते हूं, अब मैंने ये देखिए, इसकी लेंथ मैंने करीबन बनाई है, साड़े ब यहाँ पर, यहाँ पर आ रहा है, साड़े बारा इंच, और बॉर्डर को मिलाके मैंने बनाई है, पंदरा इंच, ठीक है, तो आप ये वाला एरिया, अपने अकॉर्डिंग बनाए, वैसे मैं ये जिस मेजरमेंट का बना रही हूं, उसके हिसाफ़ से आप ये एरिया, साड थोड़ी सी ठीक है, तो ये देखिए, इसके बाद हमें क्या करना है, और देखिए, यहाँ पर फंदे बढ़ाते, मैंने याँ फॉर्टी एट फंदे, फॉर्टी सिक्स फंदे डाले, उसके बाद बढ़ाते, बढ़ाते हर छट्वी सलाई पर, मेरे पास यहाँ पर हो गए है, 76 फंदे, ठीक है, 76 फंदे, और कभी कभी क्या होता है, कि मुझे ऐसा लगता है, जैसी कहीं पर थोड़ा सा मुझे ज़्यादा फंदे करने है, या कम करने है, तो उसे साब से मैं बढ़ाते हूँ, छट्वी सलाई पर, या फिर कोई चौथी सलाई पर, या फिर जब ऐस लगता है कि फंदे कम लग रहे हैं, मुझे या पर, तो मैं चौथी सलाई पर एक दो बार बढ़ा देती हूँ, फिर मुझे लग रहा है कि या फंदे ज़्यादा हो गए है, तो फिर मैं चट्वी सलाई की जब आठीक है, इस तरह से मैं करते हूए, यहाँ पर मैंने 76 इसके बाद मुझे क्या करना है यहां से अब मुझे क्रोचे टेरिया बनाना है ठीक है उसके बाद मुझे यहां पर करना है घटाई गटाई किस तरह से करना है घटाई मैं यहां पर 3 2 1 की करूंगी जिस तरह से मुड़ों की घटाई करते हैं स्वेटर में बच्चे के गया मेरा ठीक है ये देखे दो और ये ये देखे तीन मैंने या पर तीन फंदे घटा दिये इसके बाद मैं सभी फंदे बुलूंगी पूरी सलाई के गटाई मैं दोनौ साइट से करूँ इधर से भी और इधर से भी ठीक है देखे पूरी सलाई को पूरी रोकों में सीधा बुनते हुए आई हुँ तीन फंदे घटाने के बाद ठीक है पूरे लाश्ट तक हम बुल लेंगे अब देखिए मैं फंदे कैसे घटाती हूं लाश्ट में आपको बता दू एक फंदा ये जो लाश्ट का है इसको मैं वतार लेती हूं से लाइप ठीक है उससे क्या उतना है कि किनारी बहुत अच्छी आती है बनके अब उसके बा तीन ठीक है पूरी सलाई में उल्टी बनूँगी इसी तरह से आप लाश्ट तक तो हमने दौनों तरफ से ये तीन तीन पंदे की घटाई कर लिए यहां पर मैं इस पंदे को इसी सलाई पर रहने दूँगी इस तरह से बिना बुने ले लूँगी नेक्स्ट इधर आवंगी मैं तो इस पंदे को इस पैसे इस तरह से तार दूँगी ठीक है अब मैं एक पंदा और घटाऊंगी अब है तो यह दिके तो दो फंदे यहे देकि कितनी अच्छी किनारी बन के आता यह है यहां मैं एक NICK आपको दिखाते हूं थोbelा स और जब बन के आए गए अगर हम एक पंदा स्किप कर दें तो थोड़ा सब और बन के आए गा तो आपको क्लियर दिखाई देग देखे दो फंदे मैंने यहाँ से घटाई पूरी रो यहाँ तक उल्टी बुनूंगी लाश्ट का फंदा jeśli कीप करूंगी तो तीन-दीन फंदे हम घटा चुके अब हम दो-दो फंदों की घटाई कर रहे हे इस तरह से कि देखें लाश्ट का फंदा इस पर ले लिया मैंने बैक साइड आउंगी अब मैं यहाँ पर उल्टी साइड से फिर-से दो फंदे घट आउंगी वह देखें किस-स्तर से कि इस पंदे को इस फंदे कर से मैं निकाल दूंगी है कि एक फंदा मेराय घट गया है दूसरा फंदा यहां बुनूँगी और इसको यह देखे इस तर से निकाल दूँगी फिर से मैं पूरी रो उल्टी निकाल लूँगी देखे रॉंग साइड से पूरी रो उल्टी बनती होई आए अब हम इधर से और इधर से तीन और दो की घटाई कर चुकें हमें तीन और दो इधर बिकर दी तीन और दो इधर भी कर दी अब हम एक पन दा घटाएंगे ठीक है यह देखे इस तरह से बस एक पन दा गट गया अब पूरी सलाही हम सीधी बुनेंगे देखिए इस साइड लास्ट में आ गए अब रॉंग साइड से हम एक पंदा और घटा देंगे यह देखिए बस इसके बाद हम अभी नहीं घटाएंगे पूरी रो हम उल्टी बुनेंगे यह देखिए यहां पढ़े जो मैंने एक पंदा शीप करके बताया था है आको घटानstein किनारी कितनी किलियर आती है यहां कि कितनी पन लग सफाई से आती है दौन तरफ यहां पर भी देख लिजिंगे यह देखिए math ही तो यहां पर हमने मार्क लगा लिया था क्योंकि यहां पर मैंने स्टाद किया था क्योगि मुझे चार पंदे में पहले तो मैं यहां पर सीधा सीधा बनाओंगी चार फंदे में करीबन लेंथ में बनाने के बाद ही बताओंगी आपको कितनी बनाओंगी करीबन पचास से साथ सलाइया तो बनाओंगी और इस बीच में एक फंदा इदर से एक फंदा इदर से फिर से कुछ सलाईयां बनाने के बाद 12 या 15 सलाईयां बनाने के बाद 12 या 14 सलाईयां बनाने के जैसे कि अभी मैंने यहां से बनाऊंगी मैं 14 सलाइयां बनाओंगी ठीक है यहां से सुनिए इसके बाद मैं 14 सलाइयां बनाओंगी उसके बाद एक फंदा इधर से खटाओंगी एक फंदा इधर से खटाओंगी ठीक है तो मेरे पास यहां 62 फंदे रह जाएंगे दो फंदि घट जाएंगे फिर 14 सलाइयां बनाऊंगी उसके बाद फिर 11 ghटाओंगी एक संद इस घटाओंगी वह बताऊंगी कितना बनाना है तो पहले मैं इससे complete कर लिती हूँ और सेम इसी तरह से हम दूसरे लेग की भी घटाई करेंगी दूसरे पैर की भी हम इसी तरह से घटाई करेंगे तीन दो एक की तो पहले में इन दौनों पैरों को कम्प्लीट कर लेती हूं उसके बाद में आगे बताती हूं कि क्या करना है देखें यहां पर यह मेरा बनके रेडी हो चुका है यह वाला पार्ट अब मैं आपको इसको दिखा देती हूं देखिए यहां से मैंने आपको बताया था कि मुड़े जिस तरह से हम स्लीप्स की मुड़े की घटाई करते हैं तीन दो एक तुम सी तरह से यह यहां ने पर यह घटाई करी हैं उसके बाद मैंने आप यह इतना बना लिया है packet यह मैं आपको अभी मेजर करें बता देती हूं ग्लच पहले द्वालस को बिल्कुर्थ सीधा से रख लेती हूं प्र तो किसम अचारो интड देखें यहां मार्क पर देख लेते हैं कि मैंने यहां पर मार्क लगा दिया था बिना खीचे करूंगी यह देखें मैंने यह 8 इंच बनाया है देखें आप देख पा रहे होंगे 8 इंच मैंने यहां पर बनाया है ठीक है, same part मैंने इसे भी बना लिया है, डॉनो लेक सेम बनेंगी, यह हमारा क्रोचट एरिया है, यह देखिए, same, 8 इंच मैंने डॉनो बना लिये, अब देखिए हमें क्या करना है, बस यहाँ पर देखिएगा, डॉनो साइट से यह देखिए सीधी तरफ से रखिएगा, इस बाद घटाया है, मैंने एक बार यहाँ घटाया, एक फंदा इधर से, और एक फंदा इधर से, फिर एक बार मैंने यहाँ घटाया, एक फंदा इधर से, एक फंदा इधर से, मुझे सिर्फ चार फंदे घटाने थे, क्योंकि हमारे पास 64 फंदे थे, इसके बाद मैंने आप इन फंदों को हमें आधा आधा करना है ठीक है इस फंदे के इस पार्ट के इस वाली लेके 30 फंदे में यहां पिन होल्डर में निकाल लूँगे ठीक है 22, 30, 24, 25, 26, 27, 28, 29 और यह 30 ठीक है बंद कर दिया इसको नहीं बनाओगी मैं अब यहां काउंट कर लूँ 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 ठीक है इसके मैंने यह बंद कर दिये ध्यान से देखिए ठीक है अब इस वाले पार्ट को मैं रखूंगी रखूंगी ठीक है अब मैं यहां पर क्या करूंगी इसको मैं यहां पर एक धागा जोड़ूंगी ठीक है इसको गुनते हुए यहां तक आऊंगी देखिए इस वाले पार्ट में यह लगी हुई है मैं इसी को कट कर देती हूं थोड़ा सा दूर से कट करती हूं ठीक है ऐसी करके इन फंदों को में पूरा बुनूंगी सीधा बुनूंगी पूरा दिखा रही हूँ आपको देखे सरसे इस इह दिखे मैंने आप ये बूल लिया ठीक है इसको हटा देती हूँ अब यह देखिए यहां पर ये मैंने बंद किये हुए अब मैं क्या करूंगी इस सलाई से भी 30 फंदे यामि बंद करूंगी इस साइट से जैसे उस side से किये हैं वैसे इस side से करूँगी और इन 30 फंदों को मैं बुलूँगी तो इन 30 फंदों को मैं इसी सलाई में बुलूँगी ठीक है एक साथ बुलूँगी अब थोड़ा सा इनको हम एक add कर देते हैं एक साथ तो हम क्या करेंगे आपस में यह joint हो जाएं यह वाला यह देखिए यहां पर यह joint लग यहां अरे blur हो रहा है थोड़ा सा सॉरी गाइज कि एक नट में आपको वापस से दिखा देती हूं क्यों कि बलर हो रहा था कि दखा कि बंदै को इस टरफ कर लेंगे और इस फंदे को इस तरफ कर लेंगे देखेए इसको हमने इंकाल दिया इसको इस सलाई पर लिया चुली वह समय बलर रहाता तो चाहँद आपको नहीं दिखाई दे रहा हूं तो मैंने चाहती कि कोई भी पार्ट आपके लिए मिस्कों मिस्कों यहां पर देखिए सीधा बुनेंगे और पूरे 30 फंदे हम सीधा बुल लेंगे इस धागे को थोड़ा सा खीच देंगे यह देखिए आपस में यहां पर यह जॉइंट हो क्या है यह देखिए आपस में ठीक है अब गोले वाले धागे को हम आगे चलाएंगे तब तक बुलूंगी मतलब कि 30 फंदे बुल लूंगी लास्ट के 30 फंदे में चोड़ दूंगी ओके अब जड़ा काउंट कर लेते हम जैसे अभी तो काफी सारे पंदे रहे गया है जैसा लग रहा है आप काउंट कर लेते हैं दो चार छे आर दस बारा च्वदा सोला ठारा बीस बाईस चौबिस चब्विस अटाइस तीस दो फंदे और बोल लेते हैं अब यह देखिए यहां पर इन फंदों को मैं पिन होल्डर में फिक्स कर दूंगी ठीक है क्योंकि हमें इन पर काम नहीं करना है अभी साइड के जो तीस फंदे में निकाले हैं इन पर काम नहीं करना है क्योंकि इसको मैं फिक्स कर दिया अब यहां यह फंदे और यह संदे हमारे यह 60 फंदे मरे इधर आ ड़न्ट से ही फर्वेंट अभाहव हमें नैक्स मैंत सबीन फैंपंपंगे तो इन इन परेमें को एक साथ कर लेंगेब यहां से बस्अए पूरी रोह यहां से यहां तकκα当's कि इस सारसे पूरी डूं इसी तरव से ये देखें ऐल्टी साइट से मैंने पूरी डॉ निकाल ली अब मैं फ्रंट साइट पी मैं या पी दिखी जॉइन्ट के बाद दो लाइन्स नेकाल ली एक सीधी और इक कुल्टी ठीक है अब यहां पर क्या करना है इसे एक तरफ रखना है इनको नहीं कुछ भी करना है हमें एक सीधा और एक उल्टा ठीक है हमें यहां पर बॉर्डर बनाना है बारा फंदेगा देखिए एक सीधा और एक उल्टा एक सीधा और एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा फिर एक सीधा एक उल्टा बारा फंदेगा बॉर्डर बनाना है दो चार छे आठ फिर से एक सीधा और एक उल्टा एक सीधा और एक ये उल्टा ये देखिए पट्टी बनानी है क्योंकि बारा फंदे की पट्टी हमें इस तरफ बनानी है बारा फंदे की पट्टी इस तरफ बनानी है एक उल्टे एक सीधे की क्योंकि ये हम अब हम जो है देखिए लास्ट में आगे बिल्कुल सीधा बुनते हुए आप हमारे पास यहापर बारा फंदे रह गए अब हमें यह बारा फंदे पट्टी के इस तरह से बनाने कि हमारे पास यहापर लास्ट बाला जो फंदा है वो सिधा आये तो हम यहां पे एक वंदा वटा बनाएंगे देखिए वलटा, सिधा उलटा, सिधा उलटा, सिधा अ-ब पीछे जाएगा सीधह दागा आगे अआए उल्टा बागा पीछ जाएगा सीधा अगे आहां यह स्जा लोग फिर यह लास्ट में हमारे पास आगे सीधा ठीक है इसी तरह से अब हमें रीपीट करते जाना है आठ सलाईया बनानी है इस से मतब तीसरी ये हमने बनाई य are होती हम बना रहे है अब उल्टी साहिड से जो पंद हमें जैसा दिखराई है बारा फंद आमे वैसा निकालना देहिds कि पहला पंद उल्टा है डागा आगी जाएगा येकर बारा फंद हमें उल्टे सीधे की निकालने पट्टी के 9 10 11 और यह 12 ठीक है यह देखे बन गए अब सॉरी यह देखे दहागा आगे सबी फंदे उल्टे उनेंगे लेकिन यहां पर जो लाश्ट में बता देती हूं आपको आप बना लीजेगा वैसे ही यह जो लाश्ट में 12 फंदे हैं वो उल्टे सीदे पट्टी के बनेंगे ठीक ह फिर नेक्स रोप है जैसे मैंने भी बताई थी वैसी बनेगी इस तरह से यह हमारी फोर्थ रोव है और चार सलाईया हमें और कंप्लीट करनी है यानिकि टोटल आठ सलाईया हमें बना लीनी है फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूं क्या आगे क्या करना है पट्टी पे आगे हैं मुल्टी साइट से इस साइट तो अब हमें यह बारा फंदे बुनने है एक उल्टा एक सीधा यह फोर्थ रोव हमारी यह देखिए एक उल्टा और एक यह सीधा इसी तरह से यह हमारी चार चौथी सलाईय कंप्लीट हो जाएगी बनके यह देखिए कुर्ण को कि यह जो इस सलाया आपस में तकरा रही है चार चार सलाईय हो गए हैं आप है हमारे पास तो उस्टी वह इस का फॉजा यह देखिए बताती आपको क्या करना है यह देखिए यहां पर इतना complete हो गया है हम मैं आपको इसका आगे का दिखा देती हूं यह देखिए यहां पर यह फंदे हमने बंद कर दिये थे मतलब कि side से एक loop holder में ले लिये थे क्योंकि इनको हमें back part है बाद में बनाना है यहां मैंने यह 10 सलाइगां बनाके complete कर लिये ठीक है यह देखिए यहां से यहां से यहां तक मैंने 10 सलाइगा लिये और यह देखिए दो सलाई तो मैंने सीधी उल्ठी निकाली उसके बाद एक उल्ठे और एक सीधे का ये बॉर्डर बनाया है बारा फंदे का बॉर्डर मैंने इस साइड बनाया है बारा फंदे का बॉर्डर मैंने इस साइड बनाया है ठीक है या मने ये नीचे का एरिया है बच्चे के पैर का अब ये बच्चे की पैर की लेंथ तक हमने यहां तक बनाके एडी किया और I know कि इसकी लेंथ बहुत जादा रखी है मैंने तीन साल के बच्चे के लिए लेकिन मुझे थोड़ा सा ये लंबा ही रखना था अब यहां से यह जो हमने तीन दो एक ही घटाई किये यहां से लेके यहां तक ठीक है यह देखिए इस घटाई से लेके यहां तक यहां तक यह हमारा आसन एरिया है क्रोचिट एरिया है जो बच्चे का उपर का एरिया आता है लेक से यहां तक का अब इसके बाद यह जो पार यह इस तरह से जाएंगे यह पार्ट इस तरह से आएगा यह दिखिए इस तरह से यह पार्ट आएगा तो यह back side का portion हो गया और यह front side का हो गया तो front side पर मैं यहाँ पर pattern डालूँगी थोड़ा सा बिब के एरिये पर यहां से मैं अपना pattern start करूँगी में एक आपहों आपको दिखा देती ही कि यह पर क्या डालूंगी यह यहसे बनाते गीफ क Goddess की रहा इस जगे पें ऑसने करें तो इसको मैं बताना मेंने बता दिया है मेरी चैनल में इसका पूरा इसमें तो मैं step by step नहीं बता सकती थी आपको एक एक सलाई निकाल के क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता अभी भी बहुत लंबा हो गया है तो इसलिए मैंने इसका पूरा वीडियो डाल दिया इस pattern का तो आप जब भी अगर इस डंगरी को बनाएं तो आप यह pattern से देख लें कि यहां पर मैंने किस तरह से बनाया है बाकी मैं यहां पर यह फंदों का डिवाइड करना वो सब बता देती हूं अब देखिए मेरे पास यहां पर 60 फंदे हैं ठीक है अब यह pattern मैंने किस तरह से डाला है यह मैं आपको बता देती हूं मेरे पास यहां है 60 फं डाली है मतलब 24 फंदे हो गई तो 60 मैंसे मैं जब 24 फंदे अलग कर देती हूं तो मेरे पास यह 36 फंदे बचते हैं बीच में यह जो सीधे वाले फंदे हैं यह मेरे पास 36 फंदे हैं अचा मेरा यह वाला जो पैटन है वो मेरा 28 फंदों का पैटन है ठीक है लास 28 फंदों का प ठीक है आट सलाहिया मैंने यह बना लिए यह वाली सॉरी हाँ आट सलाहिया मैंने बना लिए इसके बाद मैं पैटन चड़ाओंगी इस वाली सलाहि से तो अब देखिए इसके बाद क्या करना है मुझे यह हाँ 28 फन दोगा यह पैटन एंट तो 36 मैं से अगर मैं 28 हटा दूंगी मेरे पास यह 36 फंदे बचे हैं इसमें से अगर सीधा फन्दा हमने इस तरह से एसे सरी po सीधा फन्दा इस तरह से टारेंगे धागा आगे डाइगा कि पट्टी के बारा फंदे में यहां पर बुण लेती हूं यह देखे k Hai Patt is my अब मैं यहां पर 28 फंदों के बाद मेरे पास जो आठ फंदे बच रहे रहे हैं यहां पर देखी मैं थोड़ा सा बता देती हूं कि टीया देखी साच फंदे है मेरे पास यहां पर 24 इस फंदे की मेरी 12-12 फंदे की जो पट्टी है वो दिकाले कि तो मेरे पास 36 फंदे बचे है अब 28 फंदों का ये मेरा पैटन है ठीक है उसमें से मैंने ये 36 पैस्ट निकाले मेरे पास 8 बचे है चार-चार में मैं ऐसे डिवाइड कर दूँगी जिससे के मेरा ये जो यहां से लिंख टीक है चार भंदि बुननी के बाद मैं यहां से देखिए ऐसे ही पट्ती से पहले यहां यह जो पट्टी है यहां पे हमारी प्त्ती लिटे लिटे फंद्ब पर खतम होते है मतलब यहां से स्टार्ट होगी 1-2-3-4 बबंगी फंदे इसके बाद इतने फंदों में मुझे ये pattern set करना है अब मैं आपको बता देते हूं थोड़ा induction आईयडिया दे देते हूं हमने कुछ भी नहीं बुनाए एक दो तीन चार चार बॉक्स में सेम कलर से बनाऊंगी इसी वाले कलर से उसके बाद फिर यहां पर मैं एक दो तीन चार फंदे वाइट कलर से बुनूंगी ठीक है इसी तरह से मैं यहां पर बुनती जाऊंगी तो इस पैटन को मैं डाल चुकी हूँ मेरे चैनल पर तो इस पैटन आप चाहें तो इसे बिना पैटन के भी सिंपल सिंपल बनाते जाएं आप अलग से उपर से कुछ भी क्रोशिया का पैटन वगएरा कुछ भी बना के लगा लें तो वो आप इसमें लगा सकते हैं ठीक है औ और कोई भी फ्लावबर कुछ भी आर्टिफिशल फ्लावबर बगर लगा सकते हैं आप इसमें बट मैं यहाँ पर यह रैबिट बनाऊंगी तो इसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है मेरे चनल पर आप वहां से जाके देख सकते हैं अब मैं इसे नॉर्मल इसी तरह से कंटिन करती जाओंगी और एक चीज और मैं जब इसमें क्या करूंगी कि चार फंदे इस साइट से और चार फंदे इस साइट से हर दो हर तीसरी सलाई पर ठीक है हर तीसरी स्वरी हर चौथी सलाई पर मैं एक एक फंदा घटाती जाओंगी दोनों साइट से ठीक है वो मैं किस तरह से घटाओंगी वो मैं आपको बता दूगी अभी ठीक है तो चलिए पहले नहीं घटाने का तरीका आपको बता देती हूं अब देखिए इसके बाद मैंने यह पैटन बना दे लिए मेरे नहीं हो जिसका वीडियो मैंने डाल दए लिए अगर आपको यह एक परन डालना है तो मेरे उस चानल पर चाहन स्वारी मेरा वो देख लीजिए यहां कि आठ सलाय मेरी यह हो गई दो यह गई दस लाइओं के बाद मैं आप घटाऊंगी तो पहले तो मैं यह पट्टी के फंदे ले लेती हूं 12 पंदे बुल लेती हूं उसके बाद फिर हम फंदा घटाएंगे अब देखिए ये मैंने पट्टी के बारा फंदे बुल लिए अब यहां से जो दो फंदे सीधे दिख रहे हैं आपको ये उल्टे फंदे के बाद दो फंदे मुझे ये बैक साइड से घटाने है देखिए इस तरह से नहीं घटाने है मुझे ये इस तरह से घटाने है ये देखिए दो का एक कर देना है यहाँ पर देखिए मैंने ये दो घटा दिया एक फंदा एक फंदा में इस साइड घटा हूँगी अब मैं अपने पैटर्न के साथ कंटिन्यू करूंगी पैटर्न आप मेरे चनल पर देख लीजिएगा इस तरह से हम डालते जाते हैं इस तरह से पीछे से दो का एक इस तरह से अब हमें करना है इस तरह से तरह से अब हमें करना है इस तरह से, ठीक है, यह देखिए, अब मैंने यहाँ पर एक-एक फंदा घटा दिया, अब मैं चार सलाई के बाद घटाऊँगी, चार सलाई के बाद घटाऊँगी, चार सलाई तक मैंसे ऐसे ही continue करूँगी, अब देखिए मैं इसे पति इससे बना लूँगी, इसके बाद मैं यहां पर इसके पीछे सीधी वो सौरी उल्टी रो बनाऊंगी एक फिर सीधी बनाऊंगी दो फिर उल्टी तीन फिर सीधी बनाऊंगी चार हां उसके बाद फिर उल्टी बनाऊंगी पांच सौरी चार पर घटाऊंगी मैंने यह किया है इसके बाद यह जो सल तो मैं पहले इसको इसी तरह से पैटन के साथ कंटिन्यू कर लेती हूँ पैटन आप मेरे चैनल पर देख लीजेगा मेरे वीडियो में अगर आपको यही पैटन डालना है वनना आप इसको सीधा-सीधा बना सकते हैं ठीक है यह देखिए इस तरह से तो चलिए पहले मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ फिर आपको हर चार सलाई पर सौरी चौथी सलाई पर मैं घटाओंगी और कितना घटाओंगी वो मैं आपको बता रहे थी कितनी बार मैं थ्री या फूर टाइम घटाओंगी ठीक है उसके बाद फिर मैं ऒताओंगी क्या आगे कyttाना है अब पहले मैं इतना कर लेती हूँ फोड़ा सा उसके बाद फिर ने आपको दिखा करके बताते हो यह देखिए यहां पे अब मैंने यह एक एक फंदा इस साइट से घटा लिया था इसके बाद अब मैं फिर से एक एक फंदा घटाऊंगी और उसके बाद हर सीधी तें पहर फनदे घटाऊंगी यह पनदें जाओंगी तेल गरिशी करें है पत्ती के फंदी बुलू पहले में बारा यह देखे मैंने यह पट्टी के बारा फंदे बुल लिये अब यहाँ पर मैं एक फंदा घटाओंगी किस तरह से यह देखे बैक साइड से और एक चीज का और खास ख्याल रखेगा दौनों साइड के पार्ट सेम बनेंगे पीछे के और आगे के अब देखे मैंने यह पर यह घटा दिया अब मैं अपना नॉर्मली डिजाइन के साब से कंटिन्यू करूंगी और यहाँ पर जब मैं आओंगी लास्ट मैं एक बंदा एकनेट क्लियर कर देती हैं यह वाला घटाओंगी वो मैं अभी आपको दिखा दूँगी अब देखे यहाँ डिजाइन को कंटिन्यू करते हुए तल्यू है ब्लास्ट में आ गई हूँ और यह वाला जो मैं पैटर्ण डाल रही हैं यह आप चाहे तो सिंपल भी बना सकते हैं लिकिन मैं जो पैटर्न डाल रहे हैं यहाँ पे ein ऑफन बनाना बता रही हूं आपको तो अब देखिए अब हमें किस तरह से घटाने हैं यह देखिए दो फंदे पहले तक यहां पर हमें घटाने हैं इस साइड हमने घटाएते देखिए इस तरह से बैक साइड के से लूप से अब हम इस तरह से घटाएंगे यहां पट्टी है पट्टी से दो फंदे पहले देख यह थोड़ा सा पट्टी के पंदे बुनने के बाद कि अब हमें कब घटाने है कैसे घटाने है इसके बाद मैं से कम्प्लीट उने के बात दिखाउंगे आपको दो बार मैंने फंदे घटाना बता दिया आपको अब आप पीछे वाले में भी इस तरह से करिए अब देखिए यहां पर करना क्या है यह थिखिए हमारा दे पॉर्शन बनने लगा है आप देखिए हमने फंदा यहां गठा एक पंदा यहां घठा बाइव सीधी सलाई पे ठीक है इससे पहले हमने च्छे सबाइब किया है अब हम गयप किरेंगी दोनों साइप से ठीक है ध्यान रखेगा ले यह घटाया है यहां पर और एक यहां घटा दिया यह दिख रहा है अब हम क्या करेंगे रॉंग साइट से हम पूरा उल्टा बुनता हुए अपने पैटन को कंटिन्यू करते हुए फिर से हम जब तीस से अभी इसके बाद ही जो फ्रंट साइट से आएंगे फिर से हम घटाए इस पर ठीक है इधर से भी घटाएंगे और इधर से भी घटाएंगे फिर हम रॉंग साट जाएंगे फैटन कंटिन्यू करेंगे उसके बाद फिर जब हम आएंगे फ्रंट साइट पर एक फंदा इधर घटाएंगे एक फंदा इधर घटाएंगे तो हमारे पास चार-चार फंदे घट जाएंगे एक दो तीन एक दो तीन चार दो यह घट गए अब हमें दो दो और घटा नहीं है कंटिनू फर हर फ्रंट साइट पर ठीक है दो फंदे तो अब मैं इसको कंप्लीट करके तब बताती हूं फिर आगे आपको कि क्या करना है पार्ट में मैंने यहाँ पर यह अपना पैटर्ण डाल लिया इसके बाद मैंने यहाँ पर करना क्या है यह बारा पट्टी बारा फंदे पट्टी के बनाने के बाद मैं यहाँ पर अब यह जो हम साधा साधा बुन रहे थे अब मैं यहाँ पर पैटर्ण डाल ले थी आप चा करीमन 14-16 सलाई की हैं बनानी है देख एक पंधा यह औल्टा है अब पूरी रो हमें इसी तरह से एक Łउलते एक सीदे क्यीं बनानी हैं ठीक है कि दोनों साइट से एक उलते एक सीदे की बनानी है और ऐसे हमें करीमन 14 सलाई कम्प्लीट कर लूँँगी जितने भी करूँगी वो मैं आपको अभी इसको बुनने के कम्प्लीट करने के बाद बताती हूँ ठीक है इस तरह से मैं बना लूँगी 14 सलाहिया देखे यहां पर यह जो बैक पार्ट है हमने यह फंदे छोड़े थे यह जो अलग अलग कर लिए थे 30-30 अब हम इनको भी एक सलाहिय में ले लेंगे यह देखे किस तरह से करेंगे यह देखे आप बैक साइड की जो बैब है जो हमने 30-30 अलग किये थे इनको हम एक साथ ही इस तरह से ले लेंगे एक ही उसमें यह देखे मैं फिलाल यहीं यूपिन से ही बनाना स्टार्ट करती हूँ अब यह देखे यहां पर जिस तरह से हमने उसमें जॉइंट लगाया थ सेम वही करेंगे यह देखे इस तरह से और इनको हम उल्टा बुल लेंगे यहीं से बुलूँगी मैं यह देखे यह आपस मैं जॉइंट हो गया यहां पर और यहां तक पूरा बुल लूँगी मैं यह देखे यहां पर मैंने यह पूरा बुल लिया इसके बार यहां पर अपनी घूएंट अर्ब्चंट साइड में किस बनाई हैं जो सलाई कितनी बनीए दस सलाई ड़े शायद तो का आठ बनाई है एक मिर्ट में बता दिद्य काउंटिंग करके एक दो तीन चार पाँ शे ऐसात आठ नो दस रई आठ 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 लाइन्स मैं बनाई बनाई है स्टार्टिंГ में 8ंडर गुल लूँगी सीधिय उल्टे की और 7 में पट्टी के 12 पंदे बनाऊंगी में साइट से 20 से फट्री के 12 पंदे ले ज introduced 1dara सीध सीधा और यह दीके 1फंदा उल्टा दोनों साइट से जैसे कि मैंने सेम बनेगा बिल्कुल जैसे कि उसमें बनाया हुआ है मैंने फ्रंट साइट पे और गे देखिए अब देखिए मैंने फट्टी के फंदे बना लिए 12 दो चार छे आठ दस बारा इसके बाद में सभी फंदे सीले बनाओंगी और ये लास्ट बापट्टी के बारा फंदे बना लोगी उसके बाद मैं आठ सलाईया बनाने के बाद फिर ये जिस तरह से मैंने आगे बनाया है सेम बनाती जाओंगी उसके बाद 8 सलाहियां बनाने के बाद मैं एक फंदा इस साइड खटाऊंगे एक फंदा इस साइड ठीक है फिर 6 सलाहियां बनाऊंगे उसके बाद फिर हर सीधी सलाहिय पे तीन बार एक फंदा खटाऊंगे एक फंदा इदर फिर हम उल्टी सलाहिय बनाएंगे फिर एक तो चलिए पहले में इतना कम्प्लीट कर लिती हूं सेम बनेगा जैसे फ्रंट साइड है जैसे रॉंग साइड बनेगा ठीक है उसके बाद से मैं आपको देब बताते हूं कि क्या करना है कि मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा आइडिया दे दिती हूं कि इसको हमें सिलना किस तरह से है आप देखिए यह आपने रॉंग साइड से रखा सिलने का अपना अपना सब्कालग तरीका होता है आप इसे कैसे भी शिल सकते हैं सिंपल है कोई इस्यू नहीं है इसमें यह दे इसको आप यहां से लेकर बता देती हूं आप सिल लीजेगा यहां तक आप इस तरह से सिलिएगा क्यूंकि मैं सिलन नहीं दिखा रही हूं तो आप अपने आप सिल सकते हैं कैसे भी देखे इस तरह से चाहे तो आप मसीन से सिल लीजेगा जो स्लाइ मसीन से भी सिल के बहुत अच्छा फिनिशिंग आती है मैं मोसली जो कपड़ों स्वेटर्स को स्लाइ मसीन से सिलती हूँ क्यों कि आपने देखा हुआ रेडी में जो मार्केट के स्वेटर वगरा होते हैं है वाल जोनी के जैसा लोग आता है इसको सिलने लिज गर बर देक्षто अब जो एचे से यहां से मुपड़ी यहां जो हमें कटिंग करती आप यहां से यहां से यहां संदी Wright a डी कि यहां तक थीक कैं यहां तक सिलना आपको तेकं का ठीक है इसके बाद ऐभ ग्षिंग करीं करें वह पार्ट तिन Solar यह पहले आप इसको बाद में शिले गाध रहे आप इसको से लिए गाधि यू नहीं तो देखे मेरेせ यहां पर यह दागाँ है थोड़ा सा यहां पैसी में मैंने कट किया था आप पहले इसे से लेंगे यह वाला पार्ट यह जो बिब बाला पार्ट आ रहा है यह जो मीचे से आप यह वाला पार्ट से लेंगे यह देखिए अपस में आप जब इसे बनाएंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा यह देखिए यह यहां से यहां तक सिलेंगे आप यहां से यहां तक ठीक है चाहे तो आप सीधा करके सिलिए चाहे तो आप उल्टी साइड से सिलिए इस तरह से सिलेंगे कि देखिए इस तरह से आप इसको कैसे भी सिलिएगा कि यह देखिए कि रॉंग साइड से कि देखिए मैं तो इसको जस्ट ऐसे ही सिल दूँगी कैसे भी उसके बाद आपने मैं बताती हूँ कि यह कटिंग से कटिंग को मैं मिलाओंगी और मैं आपको यह डाल के बता रही हूं मैं सको ऑफ केमरा से लूँगी क्योंकि सिलने में बहुत टाइम लगता है इसलिए यह देखिए आपको सिलना कौन सा पार्ट है वह वह मैं आइडिया दे देती हूँ क्योंकि मैं शायद इसको मशीन से सिलाई करूं इसलिए सिले के बाद में आपको यह देखिए यह देखिए यहां पर यह कुछ आपको अपसा पार्ट है किसकी यह देखिए या आपा back लागा झांन को था देख जिर देखिए हैं कि अब यह लैग साइद आपको समझ में आ रही हूं मैं यह वी थोड़ा सा दिखा देती हूं आपको पहले आप ये पार्ट से लेंगे ये वाला पार्ट दौनों साइट से ठीक है इस साइट भी आप ये ही वाला पार्ट से लेंगे पहले यहां से यहां तक ये पार्ट से लेंगे ये चीज ठीक है इसको सिलने के बाद फिर आप यहां से पूरा यह इस तरह से लेके यह जब सिल जाएगा आपस में तो यहां से लेके पूरा यहां तक और यह जो टांग है इस तरह से इसको सिलेंगे कि मैना थोड़ी सी इसकी न आपको लब लम्स लग रही होगी मेरे बचरी की है रसी ठीक है तो मैं इसकी लैट फोड़ी बनाओंगि भी बच्चो का कुछ पता नहीं है बहुत जल्दी उनकी हाइट चेंज होती है तो बहुत जल्दी बढ़ जाते हैं बच्चों तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा साल लेको लंबा बनाया है क्योंकि मैं नीचे से अभी साल फोल्ड करके पहना लुगी लिस्ट हम इतना बना रहें तो दो से तीन साल तो बच्चों को कम से कम इतनी मेहनत करते हैं बनना ही चाहिए अब यह देखिए अब यह देखिए आ गया पूरा यह देखिए बिप पोर्शन आ गया यहां पट्टी लग जाएगी वह मैं आपको दिखा दूँगी यह पार्ट इसको पूरा कंप्लीट कर लेती हूं उसके बाद सिलने के बाद कंप्लीट करके मैं आपको उसको फाइनल लुक दिखाती हूं कि कैसा लग रहा है तो यह देखिए गाईस यहां पर मेरा यह बिप पार्ट बिद पैटर बनकर रेडि हो गया यहां देखिए यह 29 सलाई यहा पैसे हाँ पर यह बुर्डर बना दिया यह देखिए लिए ठतो टोटल मेरी यह सेंद लेकर श्टार्ट इन लेकर और यहां तक मैंने थर्टी एट सारी थर्टी सेवं appeal यह बुनियें उसके बाद ऐस से ही मेंने आपको ब्रॉडरtin स्टार्ट कर दिया घात। तो मैंने यहां पर करीबन बनाई है यह 16 लाइन्स बनाई है मैं बता देती हूं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, 11, 12, 13, 14, 15, 16 बनाई है, साथ में बोडर रंजो पत्टी के बारा पने है वो भी इसके साथ में चले हैं मतलब यहां पर जो मैं सीधा-सीधा बन रही थी तो भी मैंने एक, उल्टे-सीदे का बना लिया है यह करीबन और मैं इंचिटेप से नापके बता देती हूं ए उपर जी जो पर ऑइसाहिं और मैंने यहां पर सारे फंदों को सुई से बंद कर दिया-ईचु और चैनल पर सेपरेट्ट वीडियो किया हूग ए और किस तरह संड़े इस तरा से छोटा बनाना होता है इसी वज़े से मैंने ये पैटर्न भी का वीडियो भी अलग्ष शेयर किया है यहाँ पर मैंने आपको डंगरी बनाने का फुल तरीका वो विद मेजरमेंट बताया हुआ है यह देखिए मैंने पूरा आपको सुरू से बताती गई हूँ अब इसको भी बनाके कम्प्लीट कर लिया है यह देखिए यह बैक साइड है वहाँ पर बाइट कलर का यह डिजाइन था तो इस वचे थोड़ा था लाइटिंग एफेक्ट था और देखिए यहाँ पर पट्टी के यह 12 फंदे मैंने यहाँ पर छोड़ दिये है और इस तरफ य मैंने निडिल से बंद कर दिया है बीच के जितने वी फंदे हैं मैंने यहाँ सुई से बंद कर दिये हैं ठीक है और यह एक चीज और पट्टी के बारा-बारा फंदे मिला के हमारे पास यहां से लेके टोटल यहां तक बारा-फंदे यह और यह तो अलग थे और यहाँ बीच में हमारे पास 28 फंदे रहे गए ठेए डिजाइन के बाद 28 गटाने के बाद जान यहां मैंने आपको बताया था harder और यहां पर सीदी साइड सलने के बाद और एक पंदा इस फंद फिर नेंउब और ह यहां साइट में इन फर्टे साइट में पौशंच बनां चाहिए उन्हें में इस साइट है आपको मैं इसका इस का मेजर्मेंट बता दीती ऑ बीगी साथ इंच बना है यह ठीक है इसके बाद मैंने यह बारा-बारा फंदी पट्टी के चोड़ दी अब मैं यहाँ पर लंबी पट्टी बनाऊंगी डंगरी की जो करीवन 10 से 15 इंच के आसपास मैं बनाऊंगी जो कि बच्चे के शोल्डर से क्रॉस होके दूसरी साइड आ जाए येस 10 इंच के करीवन मैं बनाऊंगी इतना तो शोल्डर जैसे कि यहाँ से माल लिजी कि यह एक बटन होल यहां बना सकते हैं एक बटन होल यहां बना सकते हैं जहां पर मैंने यह थम रखा हुआ है ठीक है एक बटन होल आप यहां बना सकते हैं एक बटन होल आप यहां बना सकते हैं मैंने नहीं बनाया क्योंकि मैं यहां पर टिच बटन लगाने वाली हूं जो चिट कि साइड की वही बस हमें बनाते हुए दस इंच तक बनानी है लंबी यह देखिए कि थोगा सा बता देती हूं मैं आपको और अगर आपको इस सोग बनाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है कुछ भी समझ में नहीं आता है तो मुझे कमेंट करके बताए या फिर आप मेरे पेज पर मुझे मेसेज भी कर सकते हैं मेरा इजी निटिंग क्लासेज के नाम से ही मेरा पेज है अब भी पेज तो आप मुझ इस जब फिर से बैक करे इन्हीं 12 फंदों को कम से कम 10 इंच बना लूँगी मैं बट़ी को इसको लंबा 10 इंचिश को बनने के बाद मैं यहान पर इस इन फंदों को भी इसमें भर के सलाई में इस तरह से उसको भी इस सिलने के बार मैं आपको दिखाती हूं कि यह कैसा लग रहा है तोड़ा सा मैं आपको यहां पर यह गैलिस वाली पैंट बनकर रीडी हो गई है हमारी बच्ची की यह देखिए यह रैबिट देखिए किता प्यारा लग रहा है और यह वाला रैबिट आप मैंने यहां इस सेम पैटन डालना चाहते हैं तो मैंने इसका वीडियो अपलोड कर दिया है आप वह जाकर देखें अलग से बताया हुआ यह पूरा इतने एरिये में किसको हमें किस तरह से बनाना है ठीक है तो देखिए हमने दोनों साइट से सेम बनाया है यह देखिए स्टेप बाई स्ट ह मैं इंसेगिा कि शीव कर दिया है मैंने इस टेट करने के बाद आपको फाइनल लुक दिखा रही है अब देकि यह पर यहां पर यह मैंने आपने बच्चे के साब से बटन लगा दियें बच्चे का जो मेरे का शॉल्ड्र लন्थ यहां पर आ रहा है अब मैंने इसमें यहाँ पर यह बटन लगा दिये हैं यह देखिए इस तरह से यहाँ पर एक एक बटन होज जरूर लगाईएगा आप क्योंकि मैंने तो यहां पर देखिए यह नौ नम्मर की जो सलाई यूज की है अब इसमें इतना तो होल होता है थोड़ा बहुत यह देखिए कि बटन इसमें बहुत आराम से एडजेस्ट हो जाता है बटन मैंने इसी वज़े से छोटे वाले लगाएं वो चिट पिट वाले चिट बटन जो होते हैं यहां से मैं इसको पास कर ओए यह देखिए पास हो गया बहुत आराम से आप इसका लेंद्थ आपको कितना बनाना है वो मैं आपको मेजर करके बता देती हूं आप अपने बच्चे के साब से बनाईएगा प्यूकि देकिए मेरे बच्चे कर जाता है इसका मैं मेजर मेंट आपको क्लियर बता देती है यह देखिए मैंने आप यह 11 इंच बनाया है तो 11 से 15 के बीच आप जितना भी अपने बच्चे के कोर्डिंग शोल्डर पर जहां सैट हो आप उतना बना सकते हैं यह देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है यह गयल इस वाला पेंट बच्चे का बनने के बाद और इसमें बूल भी कुछ ज्यादा नहीं लगी है और चैनल को सब्सक्राइब कर देगा और पहली बार आया है तो बैल बटन के साथ सब्सक्राइब कीजेगा ऐसी और भी अच्छी वीडियो देखने के लिए बैल बटन जरूर प्रैस कीजेगा और चली फिर मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू और हां मुझे कॉ झांक यू